नमस्कार दोस्तों, आज आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप tax audit report form 3CD को प्रिपेयर करेंगे और फाइल करेंगे। स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। सबसे पहले आपको डाउनलोड पे जाना है, यहाँ पे इनकम टैक्स फॉर्म पे जाना है और देख सकते हैं ये है common utility form 3CA, 3CD, 3CB, 3CD का, ठीक है। और इसमें अपडेट आ चुका है, 4 अगस्त 23 को नया फॉर्म रिलीज़ हुआ था, ठीक है। तो अगर आपने पुरानी यूटिलिटी डाउनलोड कर रखी है 3CD का Tax Audit report का, तो उसे आप अपडेट कर लेना। न्यू यूटिलिटी आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। उस पर क्लिक करोगे यूटिलिटी डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। देख सकते हैं यूटिलिटी डाउनलोड होना शुरू हो गया। जैसे ही हो जाएगा, मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो, ये जैसे ही हो जाएगा इसको एक्सट्रैक्ट करना है, फिर इसको यहाँ से जाके रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करके इसे इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। दोस्तों मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल किया हुआ है। जैसे ही आप इंस्टॉल कर लेंगे इस प्रकार से डेस्कटॉप पे एक शॉर्टकट क्रिएट कर देगा ई फॉर्म यूटिलिटी का। तो चलिए इसको ओपन कर लेते हैं। इस पर क्लिक करेंगे, थोड़ा सा टाइम लेगा। तो डेस्कटॉप यूटिलिटी फॉर्म आ गया वर्जन 1.2.2। कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, देखो ये आ गया form, form 3CB 3CD, form 3CA 3CD। 3CA 3CD private limited company के लिए होता है, ठीक है। और 3CB 3CD सबके लिए होता है प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के अलावा, ठीक है। अभी फाइल नाउ वाले बटन पे जाएंगे और कई सारे ऑप्शन है। प्री फाइल डाटा को भी आप कर सकते हो, उसमें डाउनलोड करके इसके अंदर इंपोर्ट कर दोगे तो जो बेसिक डिटेल होती है ऑटोमेटिक आ लेगा। या पहले से आपने कोई ऑडिट रिपोर्ट बना रखा तो इसमें इंपोर्ट करके देख सकते हो, इंपोर्ट कर सकते हो आप प्री फिल डाटा पहले से जो फाइल जो बनी हुई है। बहुत सारे ऑप्शन है, इसमें से मैं क्या काम कर रहा हूँ, लास्ट वाले ऑप्शन को ले रहा हूँ, कंटिन्यू विदाउट प्रीफिल, जहाँ पे हमें मैनुअली डिटेल भरनी पड़ेगी। प्रोसीड पे आ गए। सबसे पहले ये बेसिक डिटेल्स आएगी, जैसे सबसे पहले पैन नंबर पूछता है, चलिए लिख लेते हैं पैन नंबर। पैन नंबर लिखने के बाद असेसमेंट ईयर, फाइलिंग टाइप पूछ रहा है तो ओरिजिनल फाइल कर रहे हैं। असेसमेंट ईयर कौन सा है, असेसमेंट ईयर 23-24 आएगा। प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। ये करने के बाद बोलता है कि audit report under section 44AB audited under income tax act. यहाँ पे हम ऑडिट रिपोर्ट प्रिपेयर कर रहे हैं form 3CB 3CD section 44AB के अंदर, ठीक है। लेट्स गेट स्टार्टेड पे क्लिक करेंगे। तो जैसे ही स्टार्टेड पे क्लिक करोगे, यहाँ पे पहले जो फॉर्म आएगा फॉर्म 3CB आएगा, फिर 3CD शुरू होगा। देखो मैंने पहले से ही form 3CB 3CD prepare कर रखा है, क्योंकि ऑडिट रिपोर्ट जो होती है वो काफ़ी बड़ी होती है। टोटल 44 क्लोज हैं जो आपको audit report form 3CD के अंदर देना होता है। तो इसको मैं एक वीडियो में कवर करा ही नहीं पाऊंगा क्योंकि वो लेंथली हो जाएगा, 2 से 3 घंटे की जाएगी। तो पहले से मैंने बना रखा है क्लाइंट का, तो मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे यहाँ पे इसको भरेंगे। उससे पहले बताना चाहूँगा, जो भी भाई बंधु मेरे चैनल पे पहली बार हैं, इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन पे भी क्लिक कर लीजिए ताकि इस तरह का कंटेंट आपको मिलता रहे।
सो, दोस्तों सबसे पहला फॉर्म आता है form three C B. Three C B के अंदर बेसिक डिटेल होती है, ठीक है, जैसे क्लाइंट का नेम, एड्रेस और चार्टर्ड अकाउंटेंट की डिटेल जाती है, उसका नेम, एड्रेस, मेंबरशिप नंबर, ये सब चीज़। तो मैं ये आपको नहीं दिखा सकता पब्लिकली, इसलिए मैं इसको सेव करके ओके कर रहा हूँ, ठीक है। सो दोस्तों मैंने यहाँ पे डिटेल सेव कर ली फॉर्म 3cb की, ठीक है। बेसिक डिटेल्स होती है, क्लाइंट का नेम और चार्टर्ड अकाउंटेंट की डिटेल जाती है, नेम, मेंबरशिप नंबर, एड्रेस वगैरह। तो ये पब्लिकली शो नहीं कर सकते, इसीलिए मैंने इसे कंफर्म कर लिया। अभी फॉर्म पे आ जाते हैं, form3cd पे, ठीक है। यहाँ पे टोटल 44 क्लोज होंगे, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो 44 क्लोज है, ये सारे क्लोज की डिटेल्स देनी पड़ेगी एक एक करके, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं एक एक करके। सबसे पहले क्लोज 1 से लेके 8 तक का आता है, इस पे आते हैं। यहाँ क्लोज 1 से लेके 8 तक में डिटेल प्रोवाइड करनी पड़ेगी। जैसे पहले क्लोज के अंदर एसएससी का नेम, सो दोस्तों स्टार्टिंग में बेसिक डिटेल है, नेम, एड्रेस वगैरह, ठीक है। जीएसटी नंबर आता है यहाँ पे, अगर आप जीएसटी में रजिस्टर्ड हैं या बोलते हैं कि अगर एसएससी जीएसटी में रजिस्टर्ड है तो उसे यस करना है, उसके बाद उसका जीएसटी नंबर देना है, ठीक है। कौन से प्रीवियस ईयर का ऑडिट रिपोर्ट बना रहे हैं वो ईयर दिखाना पड़ेगा, कौन सा असेसमेंट ईयर है ये, और कौन से क्लोज के लिए, कौन सा क्लोज रिलेवेंट क्लोज है ऑडिट के लिए, मतलब ऑडिट का रीज़न क्या है बेसिकली। तो यहाँ पे हमने लिख दिया कि हमारी जो टोटल सेल्स है या ग्रोज रिसिट्स है वो टर्नओवर जो वो क्रॉस हो गई है, ठीक है। जो टर्नओवर लिमिट बताई गई है ऑडिट के लिए वो क्रॉस हो गई है। तो ऑडिट के लिए लिमिट क्या है, देखो अगर कैश में ट्रांजैक्शन होती है जो कि टर्नओवर का 5% से एक्सीड हो जाता है तो 1 करोड़ लिमिट है, और डिजिटली ट्रांजैक्शन हो रही है तो 10 करोड़ की लिमिट है। तो यहाँ पे कैश में इसकी ट्रांजैक्शन है और इसकी टर्नओवर 2 करोड़ के आसपास है, तो हमने यही लिखा है कि भाई इसकी टर्नओवर क्रॉस हो गई है जो स्पेसिफाइड लिमिट है उससे, ठीक है, क्योंकि कैश में इसकी ट्रांजैक्शन 5% से एक्सीड है टर्नओवर का। एट में बोलता है क्या जो एसएससी है उसने ऑप्ट किया है अंडर सेक्शन 115 बी ए को, नहीं, नो पे क्लिक कर दिया। अभी सेव करेंगे, आगे बढ़ते हैं। देखो क्लोज 1 से लेके 8 तक की डिटेल दे दी, अभी क्लोज 9 से लेके 17 तक की डिटेल पूछता है। तो सबसे पहले आ गया क्लोज 9। क्लोज 9 में क्या डिटेल जाएगी? सो दोस्तों ये वाला जो 9 वाला क्लोज है हमारे ऊपर एप्लीकेबल नहीं है। यहाँ पे हमें देना होता है कि जो एसोसिएशन ऑफ पर्सन है, ये पार्टनर है, तो उनके प्रॉफिट शेयरिंग रेशोज़ को देना होता है। तो हमारे लिए तो एप्लीकेबल है नहीं, हमारे लिए एप्लीकेबल इसलिए नहीं है क्योंकि हमारा प्रोप्राइटरशिप है, ठीक है, इसलिए सेव ओके कर दिया। क्लोज 10 पे आते हैं। क्लोज 10 में यहाँ पे बताना होता है कि business का कोड क्या है, मतलब नेचर ऑफ business क्या है, और क्या आपने नेचर ऑफ business के अंदर चेंज किया है। अगर चेंज किया तो उसे येस करोगे, चेंज नहीं किया तो नो करोगे, ठीक है। क्लोज नंबर 10 हो गया। क्लोज नंबर 11 की बात करें तो क्लोज नंबर 11 में आपको बुक्स ऑफ अकाउंट्स को स्क्राइब करना होता है कि कौन-कौन से आपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स को मेंटेन किया, जैसे bank book, cash book, journal, ledger, purchase register, ये सारी डिटेल ये मेंटेन किया हुआ है, ठीक है।
पेज नंबर टू पे भी है, देखो पेज नंबर टू पे क्या है, sale register, stock register, trading account, profit and loss account, balance sheet, ठीक है। फिर यहाँ पे list of books of account maintain और उसका एड्रेस क्या है, मेंटेन जहाँ किया वो और वो कहाँ पे बुक्स रखी हुई है सारी, तो उसकी डिटेल, उसका एड्रेस, नेम ऑफ बुक्स और उसका एड्रेस, ठीक है, ये देना होता है क्लोज नंबर इलेवन के बी में। उसके बाद आता है कौन कौन से बुक्स की एग्जामिनेशन की गई है, तो ये सभी बुक्स की एग्जामिनेशन की गई है, चाहे बैंक बुक हो, कैश बुक हो, लेजर हो, वाउचर हो, परचेज रजिस्टर हो, ठीक है। तो यहाँ पे सेव कर देंगे। बुक कौन कौन सा मेंटेन किया, कौन कहाँ पे रखा हुआ है और कौन कौन से बुक्स की एग्जामिनेशन की है, उसकी डिटेल यहाँ जाती है, ठीक है। अभी क्लोज नंबर ट्वेल्व की बात करें तो क्लोज नंबर ट्वेल्व में बताना होता है कि यहाँ पे क्या एसएससी ने प्रेजम्पटिव टैक्सेशन स्कीम को ऑप्ट किया है, अगर किया है तो यस करोगे, नहीं प्रेजम्पटिव टैक्सेशन स्कीम को नहीं लिया है, नो कर दिया। देखो प्रेजम्पटिव टैक्सेशन स्कीम में भी ऑडिट होता है जब आप फोर्टी फोर एडी लेते हो और जो लिमिट बताई है उससे कम प्रॉफिट दिखाते हो तो उस केस में ऑडिट कराना होता है। तो यहाँ पे प्रेजम्पटिव टैक्सेशन स्कीम को ऑप्ट नहीं किया इसलिए नो कर दिया है। सेव पे क्लिक कर दिया। आगे बढ़ते हैं क्लोज नंबर तेरह और चौदह में। तो सबसे पहले क्लोज नंबर तेरह में बोलता है कि मेथड ऑफ अकाउंटिंग क्या है, तो मर्चेंटाइल सिस्टम कर दिया। क्या मेथड ऑफ अकाउंटिंग में चेंज किया है, नहीं, नो कर दिया। अगर चेंज किया तो उसकी डिटेल देनी पड़ेगी। फिर disclosure of I C D S देना होता है, ठीक है, जहाँ पे हम अपने अकाउंटिंग पॉलिसीज़ के बारे में बताते हैं कि कौन कौन से पॉलिसीज़ को फॉलो किया गया है, ठीक है। ये चार्टर्ड अकाउंटेंट अपने अकॉर्डिंग जब बुक्स की एग्जामिनेशन करते हैं उसके अकॉर्डिंग डीसी को लिखते हैं, ठीक है। उसके बाद method of valuation of closing stock, closing stock का मेथड क्या है, यहाँ पे क्लोजिंग स्टॉक का मेथड क्लोज नंबर फोर्टीन में देना होता है, अगर कोई चेंज हुआ है तो वो देंगे, ठीक है। तो इसको यहाँ से सेलेक्ट करना होता है, जैसे कि आ, जो क्लोजिंग स्टॉक का मेथड है मेरा वो कॉस्ट के हिसाब से एवरेज कॉस्ट मेथड है, तो एवरेज यहाँ पे कॉस्ट मेथड ले लिया मैंने, ठीक है। चेंज हुआ है तो नहीं, नो पे क्लिक कर देंगे, सेव करेंगे। क्लोज नंबर तेरह चौदह हो गया। क्लोज नंबर पंद्रह की बात करें, क्लोज नंबर पंद्रह में यहाँ पे डिटेल देनी होती है, डिटेल उसकी देनी होती है जो कैपिटल एसेट कन्वर्ट हुआ है स्टॉक इन ट्रेड के अंदर। तो इस तरह की कोई भी डिटेल नहीं है मेरी, इसलिए मैं इसको सेव करूँगा, आगे जाऊँगा। क्लोज नंबर सोलह की बात करते हैं। यहाँ पे आपको क्लोज सिक्सटीन में देना होता है ऐसे अमाउंट जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के अंदर क्रेडिट नहीं हुए हैं, किसकी वजह से, ये रिलेवेंट क्लोज की वजह से या रिलेवेंट इन्फॉर्मेशन की वजह से, सेक्शन ट्वेंटी एट की वजह से या और कोई रीज़न है तो वो दे सकते हो आप, कैपिटल रिसीट्स का रीज़न है तो उसकी डिटेल आपको यहाँ पे देनी पड़ेगी। इस तरह की कोई डिटेल नहीं है मेरी, सेव पे क्लिक करूँगा, आगे बढ़ूँगा। क्लोज नंबर सत्रह पे आते हैं। कोई भी लैंड या बिल्डिंग दोनों ही ट्रांसफ़र हुए हैं during the previous year as per section forty three C A और सेक्शन फिफ्टी के अकॉर्डिंग, तो उसकी डिटेल देनी होती है।
नहीं है इस तरह की कोई डिटेल। आगे बढ़ते हैं क्लोज नंबर 18 से 27 पे। तो सबसे पहले क्लोज नंबर 18 की बात करें तो क्लोज नंबर 18 में यहाँ पे जो डिटेल देनी होती है डेप्रिसिएशंस की डिटेल देनी होती है, जो अलाउेबल डेप्रिसिएशन है as per income tax law के अकॉर्डिंग। तो डेप्रिसिएशन की डिटेल कहाँ से जाएगी मैं आपको दिखा देता हूँ। इसके लिए आपको प्रॉपर balance sheet और डेप्रिसिएशन चार्ट बनाना पड़ेगा। देखो ये है balance sheet और ये है डेप्रिसिएशन चार्ट, इसमें प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट भी है। तो यहाँ पे ये देखो, ये है ओपनिंग, ये है एडिशंस, टोटल ये अमाउंट आया, ये डेप्रिसिएशन। तो इसके लिए आपको सबसे पहले खुद से ही बनाना पड़ेगा डेप्रिसिएशन चार्ट, ठीक है, एक एक आइटम का, और उसके अकॉर्डिंग डालोगे। तो देखो ये जितनी भी मेरी डेप्रिसिएशन चार्ट है, डेप्रिसिएशन चार्ट के अंदर जितने भी आइटम है सारा ये प्लांट एंड मशीनरी से रिलेटेड है। तो एक ही कॉलम के अंदर पूरा ही चला गया। देखो ये देखो ये ओपनिंग आया, इसका टोटल देख सकते हो। ओपनिंग के बाद यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखो ये परचेज़ हो गया, मतलब एडिशन हुआ, और परचेज़ होने के बाद उसके बाद इधर लगा है डेप्री, ये डेप्री लगा, फिर उसके बाद हमारा क्लोजिंग बैलेंस निकल गया फिक्स एसेट्स का, ठीक है। इस हिसाब से देख सकते हैं पंद्रह परसेंट है, सभी प्लांट एंड मशीनरी के ग्रुप में जाएगा, ठीक है। तो ये डाटा आपको भरना पड़ेगा इस हिसाब से। यहाँ पे बेसिकली डेप्रिसिएशन की चार्ट बनाओगे, फिर उसकी डिटेल यहाँ पे दोगे। अभी सेव करेंगे, आगे बढ़ेंगे, क्लोज नंबर 19 में आ जाते हैं। अमाउंट कोई एडमिसेबल है उसकी डिटेल आपको देनी पड़ेगी। क्लोज नंबर 20 पे आ जाते हैं। क्लोज नंबर 20 में यहाँ पे अगर कोई एम्प्लॉय को बोनस कमीशन दिया है, इस तरह की डिटेल देनी पड़ती है, ठीक है। कंट्रीब्यूशन रिसीव किया अलग अलग फंड्स के अंदर, उसकी डिटेल देनी पड़ती है, जैसे कि ईएसआई का हो गया, ईपीएफ का हो गया। तो इस तरह की कोई डिटेल नहीं है हमारी। फिर उसके बाद यहाँ पे डिटेल देनी होती है अगर कोई amount capital nature, personal expenditure natures का है, जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के अंदर आपने एक्सपेंसेस डाले हैं, अगर कोई डिसअलाउ होगा तो उसकी डिटेल आपको यहाँ पे देनी पड़ती है, ठीक है। डिसअलाउ एक्सपेंडिचर की डिटेल देनी पड़ती है अगर इस तरह का कुछ होता है तो, ठीक है। इस तरह की कोई डिटेल नहीं है हमारी। क्लोज नंबर 22 में एमएसएमई, अगर कोई एमएसएमई टैक्स पेयर है, उसकी पेमेंट आपने टाइमली नहीं करी है तो उस पर इंटरेस्ट बनता है। अगर कोई इंटरेस्ट दिया है आपने, एडमिसेबल इंटरेस्ट है, तो उसकी डिटेल देंगे। तो इस तरह की भी कोई डिटेल नहीं है हमारी। क्लोज नंबर 23 की बात करें तो यहाँ पे अगर पेमेंट की गई है स्पेसिफाई पर्सन को section forty A clause two clause B के अकॉर्डिंग, तो उसकी डिटेल देंगे, ये भी नहीं है हमारा। क्लोज नंबर 24 की बात करें तो यहाँ पे अमाउंट डीम्ड प्रॉफिट है under section thirty two A C, thirty two A D, thirty three A B, thirty three A C और thirty three A B A के अकॉर्डिंग, तो इस तरह की डिटेल भी नहीं है हमारी कोई। आगे बढ़ते हैं क्लोज नंबर 25 के अंदर। क्लोज नंबर 25 में आपको सेक्शन 41 के अंदर अगर कोई अमाउंट चार्जेबल है, ठीक है, टैक्स का, प्रॉफिट का कोई अमाउंट चार्जेबल है 41 के अकॉर्डिंग, तो उसकी डिटेल देनी होती है। तो इस तरह की डिटेल भी नहीं है हमारा कोई।
क्लोज नंबर 26 की बात करें तो क्लोज नंबर 26 में जो देना होता है वो है यहाँ पे कोई भी सम जो कि रेफर है सेक्शन 44 ए बी के अंदर लाइबिलिटी का, और उसको पे नहीं किया गया है टाइमली, तो उसकी डिटेल देनी होती है। तो इस तरह का कोई भी नहीं है हमारा अमाउंट, तो सेव पे क्लिक कर देंगे। बेसिकली लाइबिलिटी जो बनी उस लाइबिलिटी को अगर आपने टाइमली पे नहीं किया है तो उसकी डिटेल यहाँ पे देनी पड़ती है। क्लोज नंबर 27 की बात करें तो क्लोज नंबर 27 में जो डिटेल जाती है बेसिकली यहाँ पे आईटीसी की डिटेल, इनपुट एज क्रेडिट की डिटेल। देखो पहले था वैट वाला क्रेडिट, उसके बाद अभी आ गया आईटीसी, जो आईटीसी अवेल्ड किया ड्यूरिंग द ईयर और कितना यूटिलाइज है उसकी डिटेल यहाँ जाती है, कितना क्लोजिंग, कितना ओपनिंग है, कितना यूटिलाइज किया है, कितना क्लोजिंग है, उसकी डिटेल जाती है। ये अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स के अकॉर्डिंग भर सकते हो। इसके लिए सबसे पहले आपको पोर्टल पे जो आईटीसी है और जो बुक्स में आईटीसी है वो मैच करना पड़ेगा, ठीक है। सेव पे क्लिक कर दिया। क्लोज नंबर 28 से 32 तक की बात करें, क्लोज नंबर 28 की बात करें तो 28 में यहाँ पे जो डिटेल देनी होती है, during the previous year SSC ने कोई प्रॉपर्टी रिसीव करी है कंपनी के शेयर के रूप में सेक्शन 56 सब सेक्शन 2 के अकॉर्डिंग, तो उसकी डिटेल देनी होती है। इस तरह की कोई डिटेल नहीं है हमारी। क्लोज नंबर 29 के अंदर बात करें तो क्लोज नंबर 29 में यहाँ पे डिटेल जो देनी होती है, during the previous year SSC ने कोई कंसिडरेशन रिसीव किया शेयर का जो कि एक्सीड है फेयर मार्केट वैल्यू से, तो उसकी अकॉर्डिंग देनी होती है 56 2 के अकॉर्डिंग। तो इस तरह की डिटेल भी नहीं है हमारी। आगे बढ़ते हैं, क्लोज नंबर 31 की बात करें तो क्लोज नंबर 31 में यहाँ पे अगर कोई अमाउंट, लोन का अमाउंट एक्सेप्ट किया गया है, रिसीव किया गया, तो उसकी डिटेल देनी होती है कि किस किस पर्सन से किया गया, मैक्सिमम अमाउंट क्या था, और लोन अमाउंट 31 ए के अंदर जितना अमाउंट लिया लोन का, कितना अमाउंट लिया और किससे लिया, उसकी डिटेल जाती है। पर्सन का नेम क्या है और मैक्सिमम आउटस्टैंडिंग क्या थी, मोड क्या था लेने का, कैश में लिया है तो क्या स्पेसिफाइड लिमिट जो बताई है उसे एक्सीड कर दिया है, उसकी डिटेल आप दोगे। फिर जितना अमाउंट रीपे किया उसकी डिटेल यहाँ पे नीचे जाएगी थर्टी वन सी के अंदर, ठीक है। तो इस तरह की डिटेल भी नहीं है हमारी। थर्टी टू क्लोज पे आए, थर्टी टू क्लोज के अंदर यहाँ पे देनी होती है डिटेल, जो ब्रॉड फॉरवर्ड लॉसेस है या डेप्रिसिएशन अलाउेबल है उसकी डिटेल देंगे। तो इस तरह की कोई डिटेल नहीं है हमारी। फिर उसके बाद क्लोज थर्टी थ्री से क्लोज थर्टी थ्री से लेके फोर्टी फोर तक का क्लोज है इसके अंदर। तो सबसे पहले क्लोज थर्टी थ्री पे आते हैं। क्लोज थर्टी थ्री के अंदर जो डिटेल जाती है वो यहाँ पे टीडीएस की डिटेल जाती है, डिडक्शंस की डिटेल जाती है कि कितना कितना आपने डिडक्शंस आईटीआर के अंदर लिया है और कौन कौन से सेक्शन का। जैसे एटी सी का डिडक्शन ये है, एटी डबल टी ए का डिडक्शन ये लिया हुआ है, इतना ही डिडक्शन मैंने आईटीआर में लिया है, तो जितना डिडक्शन लिया है उसकी डिटेल जाती है, ठीक है। क्लोज नंबर थर्टी थ्री के अंदर। क्लोज नंबर थर्टी फोर के अंदर की बात करें तो यहाँ पे डिटेल जाएगी टीडीएस की कि कितना आपने यहाँ पे टीडीएस काटा हुआ है और कौन से सेक्शन में काटा हुआ है, टेन नंबर वगैरह क्या है, अमाउंट क्या था जो आपने पे किया उस सेक्शन के अंदर, और टोटल टीडीएस कितना काटा, ये सारी डिटेल जाती है, ठीक है। उसके बाद नीचे जाती है डिटेल, अगर आप लाइबल है रिटर्न फर्निश करने के लिए तो जो आपने स्टेटमेंट फर्निश करी है उसकी डिटेल जाएगी, ठीक है। टेन नंबर क्या है, कौन सा फॉर्म फर्निश किया, डेट ऑफ फाइलिंग क्या है, ये सारी डिटेल, कब डेट आप कौन सी डेट में आपने फाइल किया। फिर उसके बाद नीचे अगर कोई इंटरेस्ट पेबल बना, मतलब लेट टीडीएस जमा कराया, पेबल बना, तो क्या आपने पे किया है कि नहीं, उसकी डिटेल, कितना ड्यू था और कितना पे किया। सेव पे क्लिक कर दिया। आगे बढ़ेंगे क्लोज नंबर थर्टी फाइव के अंदर। क्लोज नंबर थर्टी फाइव में स्टॉक की डिटेल जाती है। ट्रेडिंग कंसर्न है तो ऊपर में देंगे थर्टी फाइव ए के अंदर, और थर्टी फाइव बी में अगर मैन्युफैक्चरिंग से रिलेटेड business है तो उसकी डिटेल देंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले हमारे यहाँ पे देख सकते हैं रॉ मटेरियल की डिटेल है, देन उसके बाद यहाँ फिनिश गुड और बाई प्रोडक्ट की डिटेल जाएगी। तो जो क्लोजिंग स्टॉक है वो केवल रॉ मटेरियल का है। यहाँ पे सेव पे क्लिक कर दिया। अभी आगे बढ़ते हैं क्लोज नंबर थर्टी सिक्स ए। तो यहाँ पे बोलते हैं कि आ, कोई अमाउंट जो रिसीव किया है एज ए डिविडेंड का, बोलते हैं कि एसएससी ने कोई अमाउंट रिसीव किया है जो डिविडेंड नेचर का है, नहीं, इस तरह का कोई भी नहीं है। सेव पे क्लिक कर दिया। आगे बढ़ेंगे क्लोज नंबर थर्टी सेवन पे। कॉस्ट ऑडिट एप्लीकेबल है, नहीं, नॉट एप्लीकेबल। सेव पे क्लिक कर दिया। क्लोज नंबर थर्टी एट की बात करें तो सेंट्रल एक्साइज ऑडिट एप्लीकेबल है, बोलता है कि क्या कोई सेंट्रल एक्साइज ऑडिट कंडक्ट हुआ है, नहीं, नो। सेव पे क्लिक कर दिया। थर्टी नाइन पे आते हैं, बोलते हैं कि कोई और ऑडिट कंडक्ट हुआ है सेक्शन सेवेंटी टू ए के अकॉर्डिंग जो फाइनेंस एक्ट नाइनटीन नाइन्टी फोर के अंदर है, नहीं, नो पे क्लिक कर दिया। आगे बढ़ेंगे क्लोज नंबर फोर्टी। क्लोज नंबर फोर्टी के अंदर आपके यहाँ पे टर्नओवर की डिटेल्स जाती है कि टर्नओवर प्रीवियस ईयर के अंदर कितना था और प्रीसीडिंग प्रीवियस ईयर के अंदर, मतलब जिस ईयर की आईटीआर फाइल कर रहे हैं, जिस ईयर की Tax Audit report बना रहे हैं, उस ईयर के अंदर टर्नओवर का रेशो क्या था और पिछले साल, पिछले साल के टर्नओवर का रेशो क्या था। तो यहाँ पे जो इसकी डिटेल जाती है वो balance sheet से जाती है। देख सकते हैं ये balance sheet profit and loss account में आओगे तो टर्नओवर की डिटेल आप टर्नओवर यहाँ से उठाओगे, जैसे देख सकते हैं ये हो गया टर्नओवर, ग्रॉस प्रॉफिट यहाँ से उठ के आएगा, ये देख सकते हैं ये ग्रॉस प्रॉफिट आया। फिर उसके बाद यहाँ बोलता है कि नेट प्रॉफिट क्या है, नेट प्रॉफिट यहाँ पे से देंगे, ठीक है। ये देखो ये कॉपी करके यहाँ डाल देंगे। स्टॉक, तो ये हमारा स्टॉक आ गया, स्टॉक उठ के आएगा यहाँ पे। टर्नओवर जैसे ही लिखेंगे तो ऑटोमेटिक ये बाकी जो टर्नओवर है रिपीटेड हो जाएगा और उसके अकॉर्डिंग परसेंटेज निकाल देगा कि आपने आ, आपका जीपी कितना है, आपका एनपी कितना है, आपका स्टॉक इन टर्नओवर रेशो क्या है। तो फिर यहाँ पिछले साल का लिखेंगे तो उसके अकॉर्डिंग ये परसेंटेज निकाल देगा। सेव पे क्लिक करेंगे, आगे बढ़ेंगे, आता है क्लोज 41। क्लोज 41 में जो डिटेल देनी होती है, कोई डिमांड रेज हुआ है, कोई रिफंड इशू हुआ है प्रीवियस ईयर के अंदर, कोई और अदर लॉ में, तो उसकी डिटेल देनी होती है। इस तरह की कोई डिटेल नहीं है हमारी। आगे बढ़ो, क्लोज 42 के अंदर एसएससी क्या लाइबल है फॉर्म 61 या फॉर्म 61 ए को भरने के लिए? नहीं, नो पे क्लिक कर दिया। दरअसल इस तरह के जो फॉर्म होते हैं वो इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन अगर करते हैं कोई तो उसके लिए होता है। दोस्तों यहाँ पे जो डिटेल देनी होती है, अगर एसएससी या उसकी कोई पेरेंट एंटिटी या अल्टरनेट रिपोर्टिंग एंटिटी लाइबल है रिपोर्ट फर्निश करने के लिए सेक्शन 286 सबसेक्शन 2 के अकॉर्डिंग, तो उसकी डिटेल देनी होती है। तो यहाँ भी नहीं है हमारा कुछ, नो पे क्लिक करेंगे, सेव कर देंगे। आगे बढ़ेंगे, क्लोज 44 के अंदर आते हैं। देखो क्लोज 44 के अंदर आपको डिटेल देनी होती है कि टोटल अमाउंट एक्सपेंडिचर का ड्यूरिंग द ईयर कितना था, उसमें से कैसे कितने ऐसे एक्सपेंडिचर है जो एग्जाम्प्ट है जीएसटी के अंदर, उसमें से कौन से ऐसे एक्सपेंसेस है जो रजिस्टर्ड पर्सन से रिलेटेड है, उसके बाद कौन से ऐसे एक्सपेंसेस है आपके जो अनरजिस्टर्ड पर्सन से है, ठीक है, जो जीएसटी में रजिस्टर्ड नहीं है। इसके लिए क्लोज 44 की डिटेल आपको बनानी होगी। मैंने क्लोज 44 की डिटेल बना रखी है, देखो ये ये इस प्रकार से फॉर्मेट है, इसके अंदर आप इस प्रकार से क्लोज 44 की डिटेल बना सकते हैं। सबसे पहले एक्सपेंस एक्सपेंडिचर का नेम, टोटल एक्सपेंडिचर कितना है, उसमें से एग्जेम्प्ट कितना हो गया, कॉम्पोजिशन पर्सन से कितना रिसीव किया, अदर यूनिट सप्लाई कितना है। ये एक्सपेंडिचर रजिस्टर्ड पर्सन से हो गया जो जीएसटी में रजिस्टर्ड है। उसके बाद अनरजिस्टर्ड पर्सन से कितना है जो जीएसटी में रजिस्टर्ड नहीं है। तो इस फॉर्मेट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। फिर इसकी डिटेल देने के बाद सेव पे क्लिक करेंगे, ये आ जाएगी क्लोज 44 की डिटेल। फिर आती है यहाँ पे अकाउंटेंट की डिटेल, जो कि मैं पब्लिकली शो नहीं कर सकता। इसमें मेंबरशिप नंबर भी होता है, फॉर्म का नेम होता है, एड्रेस होता है, तो ये यूट्यूब पॉलिसी के अगेंस्ट है, तो मैं इसको शो नहीं कर सकता। तो सेव करके ओके कर लिया। अभी सेव वाले बटन पे क्लिक करेंगे, हमारे दोनों फॉर्म रेडी हो चुके हैं, form three C B three C D, ठीक है। डाउनलोड जियोसन फाइल पे क्लिक करोगे तो यहाँ से जियोसन फाइल जो है, जो हमने बनाई है, वो डाउनलोड हो जाएगी। देख सकते हैं सक्सेसफुली ये डाउनलोड हो चुकी है। ये जो फाइल हो गई है वो डाउनलोड के पाथ में जाके डाउनलोड हो गई। ये देखो, ये रही, ये है जियोसन फाइल, ये डाउनलोड वाले, डाउनलोड का जो फोल्डर होता है उसमें जाके सेव हो गई है, ठीक है। Form three C B, form three C D हमारा रेडी हो गया है और बस इसको आपको करना कुछ नहीं है, incometax की साइट पे जाके अपलोड करना है। उससे पहले CA असाइन होगा, चार्टर्ड अकाउंटेंट असाइन होगा, फिर एसएससी उसको एक्सेप्ट करेगा, देन जो चार्टर्ड अकाउंटेंट का लॉगिन होता है उस पर वो जाएगा, वहाँ पे इस फॉर्म को, इस ऑडिट रिपोर्ट को अपलोड करेगा, साथ ही साथ sign balance sheet, profit and loss account, बाकी अदर जो एनेक्शर्स होते हैं वो अपलोड करेगा, साइन कॉपी अपलोड होगी, ठीक है। तो इस प्रकार से ऑडिट रिपोर्ट को प्रिपेयर करना है। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।